नमस्कार बच्चों, आज हम कक्षा आठ, पाठ दो, भारतीय संस्कृति के अग्रदूत महर्षि याज्ञवल्क्य के विषय में जानेंगे। ऋषि याज्ञवल्क्य नाम के दो विद्वान हुए हैं। पहले राजा जनक के समय में और दूसरे युधिष्ठिर काल में। यहाँ दूसरे याज्ञवल्क्य जी का विवरण है। इन्होंने याज्ञवल्क्य स्मृति नामक धर्मशास्त्र की रचना की, जिसे याज्ञवल्क्य संहिता भी कहा जाता है। स्मृति प्राचीन काल में ऐसे धर्मशास्त्र को कहा जाता था, जिसमें आचार व्यवहार, नियम कानून आदि की व्यवस्था दी जाती थी। याज्ञवल्क्य स्मृति के 1012 श्लोक तीन अध्यायों में विभक्त हैं। इस ग्रंथ पर अनेक टीकाएँ की गई हैं, जिनमें मिताक्षरा और दायभाग प्रसिद्ध हैं। हिंदू कानून के लिए यह पुस्तक प्रमाणिक मानी जाती है। याज्ञवल्क्य ने शास्त्रार्थ में अनेक पंडितों को हराया था। उन्होंने भारतीय संस्कृति को अमर बनाने में अमूल्य योगदान दिया।